कि अँट कर दोस्तों यह देखे ऐज यह मारियां बार्ष हो रही है और यह बारे का मौसम और मौसम में यह पेड पोध है आपिशों कितना तीन नीन से लगातार बारिष चल रही है और यह बारिष में ही आपको यह वीडियो को बना हो सकेगा उतना जीव आपको दिखाऊंगी देखकर बताना है कि इसा लगा आप सबको पसंद आया कि नहीं आया इस इनके बारे में डीटेल में में बाद में बताऊंगी फिलाल तुम्हें आपको इतना ऐसे ही पूरा का पूरा दिखा रहे हैं तोकरी कैसे ढूम रही है आप यह एक स्टेंड में इधर के बनाया हुआ था इसके पर यह रख रख हुआ है मेरा इस पाम कि अग्या पाउंटेंड बनाने का मुझे जादा सुख है मैं आपको बताने मुझे अच्छा लगता है फांटेंड चलते हुए उस वाले पांटेंड मैंने पहली वीडियो में आपको दिखाया था और एक यह यह दिखा रहा है अब बनी प्लांट है और यह देखे फोटे वाली जो बोतल होती है नहीं से काटके यह रख बनाते और यह अच्छे प्लांटे के चल रहा है सदा बहार है तो चोटे चोटे से बना के रखे वें और यह दब देखेंगे जैड प्लांट है प्याले था यह मैंने एक दो बना लिए डिवाइज करके और कुछी चोटी चोटी बहुत मैंने लगा रखेंगे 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 यह पानी एक कम मिलता है कि इसे पानी की जारत दरूर्वरत नी कोड़ें इसलिए मैंने कोई हाथ लगा कर अब खावा रहा है कि यह मैं बनाना आपको बादीन बताओंगी कैसे मिन्हें इसको बनाया है कि अ कि कि एक कनस्तर यह इसमें चमपा लगावा यह यह भी मैंने कलम से तयार किया है और यह स्टेंड बना करके स्टेंड के पर पाइप लगा रखेंगे और पाइप के उपर यह गम लें अब यह देखिए घड़े ओते ने घड़े जो हमारे आ जाते हैं पान के लिए हम लाते हो खराब हो जाते हैं अगले साल पी नेयल आना तो उसके उपर यह कलर करके इस तरह से और एक प्लास्टिकी बाल्टी इसमें यह चमपा का प्लांट अब कि मेरा फिश एक वेरियम इने खाली करके इसको इहां रख दिया है यह दिखिए बारिस के मोसन ने भी छोटे-छोटे सुन्दर सुन्दर फोट खिल रहा है और इसे में छोटे से पोट में लगा है कलम से यह रा मेरा चोटा सा फोट पाइप के उपर मैंने से रखावा है यह यह पाइप होते हैं बद यह चोटा सा इसमें प्यारे फूल बारिस में प्राजिता प्राजित तब यह देखिए आज फूल ने खिल रहे हैं यह इनकी फली बोचल दी बन जाती है एक कि बनिग उल्कों प्रोड देपे यह जब आप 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 झाल झाल